तो चले स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ब्लॉग बिस्मिल्ला इर्रख्मान इर्रहीम यह है गुजनवाला की सिटी और यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा मॉल है किंग्स मॉल जो तकरीबन दो साल पहले बना था तो हम लोग गए थे शापिंग करने मैंने सोचा कि चले हैं एक चोटा सा ब्लॉग भी बनाते हैं आपके साथ शेयर करते हैं जो लोग गुजनवाला में रहते हैं वो लोग तुझे किनन जानते होंगे किंग्स मॉल को ये हमारे गर से तकरीबन 20-25 मिनट की दूरी पर था किंग्स मॉल में जब आप दाहिल होते हैं तो सबसे पहले यहां पर स्कोटी चेकिंग है आपको अपना मुबाइल या हैंड बैग जो है वह यहां पर पहले रखना पड़ता है वो चेक करते हैं उसके बात ही आप लोग किंग्स मॉल में एंटर हो सकते हैं ये चीज मुझे काफी अच्छी लगी और ये सामने इम्तियास स्टोर है नेक्स्ट इन्शालला मैं इम्तियास स्टोर की भी वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी किंग स्मॉल में काफी सारे ब्रैंड हैं और खाने पेने की काफी सारी दुकाने हैं जिसमें मैक टॉनल पीजा हॉट और भी काफी सारे ब्रैंड हैं और काफी खुबसूरत बना हुआ है मुझे तो बहुत पसंद आया और काफी साफ सुथरा भी है King's Mall काफी खुबसूरत और बहुत ही साफ सुत्रा है लाइटिंग सिस्टम भी बहुत अच्छा है और सफाई भी बहुत अच्छे तरीके से हुई है और बच्चों को King's Mall बहुत ही पसंद आया है कि यहां पर ज्यादा रश भी नहीं है और सफाई भी बहुत अच्छी है और काफी सारे ब्रैंड हैं यहां पर और कुछ ब्रैंड पर सेल भी लगी हुई है किसी ब्रैंड पर 50% है किसी पर 40% डिसकाउंट है बढ़ों के साथ साथ यहां पर बच्चों के कपड़ों के भी ब्रैंड थे यह एक ब्रैंड था यहां पर बच्चों के कपड़े बहुत ही प्यारे लग रहे थे जो चोटे बच्चों के कपड़े थे और यह एक ब्रैंड था जूतियों का यहां से बेटियों ने दो तिन जूतियां भी खरीदी थी लेकिन मैं इसकी वीडियो नहीं बना सकी लेकिन काफी अच्छे डिजाइन थे जूतियों के बहुती खुबसूरत और प्राइस जो थे वो भी इनके बहुत अच्छे तिरकुस पर 50% डिसकाउंट भी था इकल सामने जो दिखाई दे रहा है वर्दा ब्रेंड है वर्दा ब्रेंड का नाम मैंने पहले सुना था लेकिन इस से पहले कभी वर्दा ब्रेंड से शॉपिंग नहीं की तो सोचा के चलें आज वर्दा ब्रेंड से शॉपिंग करते हैं और आपके साथ भी ये वीडियो शेयर करते हैं जो यकीना आपको बहुत अच्छी लगेगी बाहिर से देखने पर डिजाइन काफी खुबसूरत और कलर भी बहुत अच्छे लग रहे हैं ये साथ एक और शॉप थी ये भी काफी अच्छी थी लेकिन ये स्टिच कपड़े थे मैं ज्यादा तर जो हैं वो अन्ट स्टिच कपड़े ही खरीदना पसंद करती हूँ फिर टेलर से सिलवा कर वो ज्यादा खुबसूरत लगते हैं वर्दा ब्रैंड में काफी खुबसूरत कड़ाई वाले और कलरफूल कपड़े हैं आपको ये जो सामने जितने भी सूट दिखाई दे रहे हैं ये सब लीलन और खदर में हैं काफी खुबसूरत और कलरफूल है और ये जो बिल्कुल सामने अब आपको दिखाई दे रहे हैं ये ग्रीन कलर का सूट है ये जो समने जितने भी आपको दिखाई दे रहे हैं ये सब लाउन के कपड़े हैं और लाउन पर कुछ कपड़ों पर 50% डिसकाउंट था और कुछ पर 40% ये जो वाइट और लाइट क्रीन कलर का चिकन कारी का सूट आपको सामने दिखाई दे रहा है ये मैंने खरीदा है और सिलाई होकर बहुत ही अच्छा और खुबसूरत डिजाइन लग रहा है ये सारे लाउन के सूट हैं और चिकन कारी के सूट हैं जो काफी खुबसूरत बने हुए है ये सब भी लाउन के सूट है और ये जो इस साइड पे हैं ये भी लाउन के ही कपड़े हैं इनमें भी कलर भी और जो इनका स्टाप था वो भी हाथ लगाने पर काफी अच्छा लग रहा था चिकन कारी के सूट जो थे वो बहुत ही खुबसूरत लग रहे थे ये भी एक ग्रीन कलर में है जो बहुत अच्छा लग रहा है येलो में है ब्राउन है कलर तो पहले मैं आप से कहती हूँ कि हारे की अपनी चूइस है हो किस तरह के कपड़े पहनना पसंद करता है किस तरह का डिजाइन वो पसंद करता है यह जो नीचे लाइट कलर का है यह मेरी सिस्टर ने सूट खरीदा था यह सब जो आपको दिखाई दे रहे हैं सामने यह सब लीलन और खदर के सूट है इन पर 10% डिसकाउंट है यह भी काफी खुबसूरत और नफीस कपड़े बने हुए है यह जो सामने आपको दिखाई दे रहे हैं लीलन के कुड़ते हैं काफी खुबसूरत हैं कुछ टूपीस थे दुबटा और कमीज थी और यह जो थे यह सिरफ कुड़ते थे और प्राइज भी इनके काफी अच्छे और मुनासिब थे यह ब्लैक और वाइट और रेड यह भी बहुत प्यारा लग रहा था यह भी अच्छा है डिजाइन और यह जो ब्लू वाला है जिसके उपर रेड कलर की कड़ाई है और ग्रीन यह मेरी बेटी ने खरीदा है यह ब्लैक और गॉल्डन भी काफी खुबसूरत लग रहा है और इस साइट पर यह टाइट्स हैं और कुछ पजामे बने हुएं बेल बेटम स्टाइल में यह कुड़ता भी काफी खुबसूरत है ब्लू कलर का गाउन स्टाइल में यह ब्लू है यह ब्लैक और गॉल्डन है ब्लैक नहीं मैंने खरीदने दिया बेटीों को क्योंकि उनके पास काफी सारे ब्लैक कपड़े है यह भी बहुत प्यारा है ग्रीन कलर में लेकिन आपको पता है कि बच्चों के अपनी पसंद है वो अभी देख रहे हैं बेटीयां लेकिन उन्हें कौन सा अच्छा लगेगा यह उनकी मर्जी है यह जो रेट के उपर ब्लैक कलर की कड़ाई है यह भी मेरी बेटी ने एक खरीदा है यह लाउन स्टफ पर है और जो लाउन पर थे उन पर तकरीबँ मेरा ख्यालत 30% काउंट है और जो लीलन के यह खदर के हैं उन पर 10% डिसकाउंट है और यह जो पिजामे लगरे हैं इन पर भी 40% такое लेकिन यह के काफी खुबसूरत कपड़े हैं तो प्लीज बताईएगा आपको ये आज का ब्लॉग कैसा लगा नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफेज